Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. और आज के इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र बीए फर्स्ट ईयर में है, जो भी छात्र बीए फर्स्ट ईयर में है और उनका है बेटा फ़र्स्ट सेमेस्टर, तो फर्स्ट ईयर में फ़र्स्ट सेमेस्टर की बात करने वाले हैं। और यहाँ बात करेंगे हम लोग सोशलॉजी की। सोशलॉजी का ये पेपर है जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे एमसीक्यू को, जिसे कहते हैं बहुविकल्पी क्वेश्चन। बहुविकल्पी क्वेश्चन को ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन भी बोला जाता है। देखो किसी किसी यूनिवर्सिटी में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन भी पूछे जा रहे हैं, तो उन सभी छात्रों से कह रहे हैं कि जो जो मैं आपको क्वेश्चन बता रहा हूं उन क्वेश्चनों को अच्छी तरीके से तैयार करके जाना। आप इस पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें आपको हमारी पीडीएफ में आपको रिटन एग्जाम और ऑब्जेक्टिव टाइप दोनों एक साथ दिए जा रहे हैं। जो स्टूडेंट जिसके भी एमसीक्यू क्वेश्चन आ रहे हैं, रिटन एग्जाम भी हो रहा है साथ में, तो वो दोनों तरीके से तैयारी कर सकता है। ठीक है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है टेलीग्राम का, टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाना और वही लिंक दे रखे हैं हमने, सारे सारे लिंक दे रखे हैं, BA first year, second year, third year, BA, BSc, BCom सबके लिए इंपॉर्टेंट दे रखे हैं और उनके नोट्स पीडीएफ वगैरह सब बना के डाल रखी है, आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो देखो पहला क्वेश्चन है, आप यहाँ भी अपनी तैयारी कर सकते हैं, ठीक है, चैनल पे यहीं भी आप वीडियो देखकर भी तैयारी कर सकते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चनों की। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ बोला गया है सोशलॉजी शब्द इन भाषाओं का सहयोग है। तो देखिए इन भाषाओं का सहयोग, कौन कौन सी भाषाओं का सहयोग से सोशलॉजी बनी है? तो आपको कि फारसी जर्मन से, जर्मन अंग्रेजी भाषा से, ग्रीक या फिर जर्मन से, या फिर लैटिन या फिर ग्रीक भाषा से। अब देखो दो भाषाओं का सहयोग है, आपको पता है, तो कौन कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर जो भी सी देगा परम सत्य आंसर होगा। ठीक है, तो कह सकते हैं लैटिन और ग्रीक भाषा का हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे। ये क्वेश्चन बोल रहा है कि समाजशास्त्र वह विज्ञान है जो समाज का अध्ययन करता है। समाजशास्त्र वह विज्ञान है जो समाज का अध्ययन करता है। ये परिभाषा किसकी है? ये परिभाषा किसकी है? सभी लोग बताएंगे। समाजशास्त्र वह विज्ञान है जो समाज का अध्ययन करता है, वह परिभाषा या ये परिभाषा किसकी है? ये सभी लोग बताएंगे, ये परिभाषा किसकी है। हम्म। सभी का आंसर आना चाहिए बेटा, क्या रहेगा इसका आंसर? का आंसर बताएंगे सभी लोग। दूसरे क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा? ओडम की है बेटा, ओडम की परिभाषा ये, ओडम वैज्ञानिक थे उसकी परिभाषा है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है क्या है बेटा? सी परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। देखो कह रहा है किसने कहा कि समाजशास्त्र समाज, इस क्वेश्चन को देखेंगे, देखो ये क्वेश्चन को ध्यान देंगे क्या रहने वाला है, जस्ट मोमेंट रुकेंगे और इस क्वेश्चन का आंसर देखेंगे।
उसके बाद में देखो क्वेश्चन बेटा जस्ट, हाँ बिल्कुल ठीक है बेटा, इस क्वेश्चन को देखेंगे। ये क्वेश्चन बोल रहा है किसने कहा कि समाजशास्त्र सामाजिक संबंधों के विषय में है और संबंधों के इसी जाल को हम समाज कहते हैं, ये किसने कहा था? बिल्कुल बेटा सभी लोग सभी लोग कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे, फटाफट आंसर दो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? बिल्कुल ठीक है बेटा, मैकाइवर, देखो मैकाइवर और पेज ने कहा था, ऑप्शन नंबर जिसने भी डी दिया है परम सत्ता आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैकाइवर और पेज के समाजशास्त्र को किसका अध्ययन माना है? समाजशास्त्र को किसका अध्ययन माना है, सभी लोग बताएंगे। तो वो माना था समाज अध्ययन, जो सामाजिक अध्ययन था वही उसको समाजशास्त्र का अध्ययन माना था। ऑप्शन नंबर जिसने भी बी दिया है परम सत्ता आंसर है। हमारी पीडीएफ में आपको इस प्रकार से सारे नोट आंसर सहित आपको दिए होंगे, आप हमारी पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए। यहां बोला गया है समाजशास्त्र सामाजिक और सांस्कृतिक घटनाओं के सामान्य स्वरूपों और अनेक प्रकार के अंतः संबंधों का समान विज्ञान है, यह परिभाषा किसने दी थी? हमसे पूछा गया है समाज शास्त्र सामाजिक और सांस्कृतिक घटनाओं के सामान्य स्वरूप और अनेक प्रकार के अंतः संबंधों का समान विज्ञान है, यह परिभाषा किसने दी थी? सभी लोगों का आंसर आना चाहिए बेटा, क्या रहेगा? फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे। हाँ बिल्कुल ठीक है बेटा, जिसने कहा है सोरोकिन, बहुत ही राइट है, ऑप्शन नंबर सी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है समाजशास्त्र, समाजशास्त्र सामूहिक प्रतिनिधो निधनों प्रतिनिधानों का विज्ञान है, यह कथन किस विद्वान का है? सभी लोग बताएंगे। सामूहिक प्रतिनिधानों का विज्ञान है, ये किस विद्वान ने कहा था? समाजशास्त्र। बिल्कुल ठीक है बेटा, आंसर इस क्वेश्चन का बहुत ही बढ़िया, जिसने भी दिया है दुर्खिम ने कहा था, ऑप्शन नंबर बी वाला राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है समाजशास्त्र सामाजिक समूह का विज्ञान है, सामाजिक समूह का विज्ञान है, ये परिभाषा किसकी है? समाजशास्त्र सामाजिक समूह का विज्ञान है, ये परिभाषा किसकी है? सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे, क्या रहने वाला है बेटा इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा, सभी लोग बताएंगे। हम्म, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा? समाजशास्त्र सामाजिक समूह का विज्ञान है, ये परिभाषा किसने दी थी?
तो कह सकते हैं एच एम जॉनसन ने। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजशास्त्र सामाजिक व्यवस्था और प्रगति का विज्ञान है। इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे, क्या रहेगा फटाफट जस्ट मोमेंट में देखते हैं। देखो उसके बाद में बात करने वाले हैं इस क्वेश्चन का, थोड़ा एक फोन आ गया ना, इस क्वेश्चन को देखेंगे। ये क्वेश्चन बेटा सभी लोग बताएंगे। यहां कह रखा है कि समाजशास्त्र सामाजिक व्यवस्था और प्रगति का विज्ञान है, ये कथन किसका है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे। बहुत बढ़िया बेटा, जिसने भी कहा है क्या कह सकते हैं अगस्त कॉम्टे था, उन्होंने इस बात को कहा था। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहा है कि किसने कहा था कि समाजशास्त्र समाज का वैज्ञानिक अध्ययन है, कि समाजशास्त्र का वैज्ञानिक, देखो यहां कह रहा है समाजशास्त्र समाज का वैज्ञानिक अध्ययन है, ये किसने कहा था, ये कथन किसने कहा था? नवे क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है फटाफट बताओ बेटा, नवे क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा? देखो लेस्टर जो वर्ड थे उन्होंने इस बात को कहा था, ऑप्शन नंबर डी परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया समाजशास्त्र एक विज्ञान है क्योंकि इसमें उपयोग होता है, क्योंकि इसमें उपयोग होता है किसका? तो आप कहोगे वैज्ञानिक पद्धतियों का उपयोग होता है। ऑप्शन नंबर जिसने भी बी दिया है परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, इस क्वेश्चन को देखेंगे। देखो कह रहा है सोरोकिन के अनुसार समाजशास्त्र किस प्रकार का विज्ञान है? सोरोकिन के अनुसार समाजशास्त्र है वो किस प्रकार का विज्ञान है? समान विज्ञान है, जिसने भी कहा है समान विज्ञान, ऑप्शन नंबर बी परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजशास्त्र एक विशुद्ध सामाजिक भौतिकी है, किसने कहा? यह बात किसने कही थी? समाजशास्त्र एक विशुद्ध सामाजिक भौतिकी है, ये बात किसने कही? तो आप कह सकते हैं ऑप्शन नंबर जिसने भी कहा है अगस्त कॉम्टे ने कहा था, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है, ऑप्शन नंबर जिसने सी दिया है परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम किसने समाजशास्त्र को विज्ञान के रूप में स्थापित करने का प्रयास किया?
सर्वप्रथम किसने समाजशास्त्र को विज्ञान के रूप में स्थापित करने का प्रयास किया? तो आप सभी कहेंगे कॉम्टे जो है आ, कह सकते हैं अगस्त कॉम्टे ने कहा था। ऑप्शन नंबर सी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन इसको देखेंगे सभी लोग। समाजशास्त्र की प्रकृति के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो सामान्य विज्ञान ये कथन सत्य है। ऑप्शन नंबर क्या है? जो समाजशास्त्र की जो प्रकृति है वो समान विज्ञान के आधार पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजशास्त्र किस प्रकार का विज्ञान नहीं है? तो आप सभी का आना चाहिए एक विशेष विज्ञान नहीं है, बाकी सामाजिक विज्ञान, विशुद्ध विज्ञान और अमूर्त विज्ञान है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, निम्न में से कौन सा विज्ञान की विशेषता नहीं है? निम्न में से कौन सी विज्ञान की विशेषता नहीं है? तो सभी का आंसर आएगा क्या बेटा? ये स्थायीता कह सकते हैं, ये वाले विज्ञान की विशेषता नहीं है, स्थानीयता जिसे बोलते हैं, option number D. Next question है कि समाजशास्त्र में अध्ययन, देखो समाजशास्त्र में अध्ययन में जो मौलिक इकाई क्या है, जो अध्ययन की जो मौलिक इकाई है समाजशास्त्र यदि हम अध्ययन करते हैं तो उसकी मौलिक इकाई क्या है वो हमसे पूछी गई है, ये बताएंगे सभी लोग मौलिक इकाई क्या है। बिल्कुल ठीक है बेटा, मौलिक इकाई व्यक्ति है बेटा, मौलिक इकाई क्या है? व्यक्ति है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पूछा गया है, समाजशास्त्र के विषय क्षेत्र में स्वरूप स्वरूपात्मक जो संप्रदाय का प्रवर्तक है वो कौन है? सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, अब सभी लोगों का आंसर बिल्कुल राइट आना चाहिए। तो कहेंगे जॉर्ज सिमले थे, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है डी परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया समाजशास्त्र के कह सकते हैं स्वरूपात्मक संप्रदाय का जो समर्थक है वो कौन है? बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी आएगा, बीरकांत भी है, जॉर्ज सिमले भी है और मैक्स वेबर भी है। ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्वान समाजशास्त्र के स्वरूपात्मक संप्रदाय नहीं है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे कमेंट सेक्शन में क्या रहेगा बेटा इस क्वेश्चन का आंसर। हाँ जस्ट मोमेंट रुकेंगे। तो यहां देखो बात करने वाले हम लोग, हम्म, देखो यहां बात करने वाले हैं जस्ट।
देखो इसका ऑप्शन नंबर क्या होगा बेटा? ऑप्शन नंबर बीस का सभी लोग आंसर देंगे, क्या रहने वाला है। मैंने अभी आपको बताया इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, सोरोकिन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है, देखो यहाँ बीस वाले क्वेश्चन की बात की जा रही है, बीस का सोरोकिन नहीं होगा बेटा, बीस वाले क्वेश्चन की बात की जा रही है। हाँ दुर्खिम बिल्कुल ठीक है बेटा, दुर्खिम वाले जो है ना इमाइल दुर्खिम, बहुत ही बढ़िया, ऑप्शन नंबर डी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है समाजशास्त्र के विषय क्षेत्र में जो कह सकते हैं स्वात्मक सांप्रदायिक प्रवर्तक कौन है, ये पूछा गया है। बताओ समन्वयात्मक संप्रदाय कौन है, संप्रदाय के जो प्रवर्तक है वो कौन है। सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। इक्कीसवें क्वेश्चन का आंसर बहुत ही बढ़िया, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी परम सत्य आंसर है, सोरोकिन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, इस क्वेश्चन का भी आंसर सभी लोग देंगे। कहा जा रहा है कि समाजशास्त्र की का, देखो समाजशास्त्र का अतीत तो बहुत लंबा है परंतु उसका इतिहास बहुत ही संक्षेप में है। इसका कथन, ये कथन किसने कहा था, ये कथन किसका है, बातें पूछी गई है। तो सभी का आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी, रॉबर्ट कह सकते हैं रॉबर्ट वीरस्टिक का। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बी परम सत्ता आंसर होगा, बी, ठीक है बिल्कुल बी is right होगा, ऑप्शन नंबर बी वाले सभी राइट होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहां इकाई नंबर दो के अंदर जो पूछे जाते हैं क्वेश्चन, समाजशास्त्र के समान जो अभिलेख सॉरी अभिमुखन होता है उसके बारे में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन क्वेश्चनों के बारे में देख लेते हैं। ठीक है, जो मानववादी अभिमुखन होता है उसके बारे में कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो देख लेते हैं। देखो यहाँ का है समाजशास्त्र के मान, मानविकीय अभिमुखन के समर्थक कौन थे। हमसे समर्थक के बारे में बात की गई है, तो समाजवाद के जो मानवीवादी कह सकते हैं मानवीय अनुमुखन के जो समर्थक थे वो कौन थे। सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे, बिल्कुल ठीक है। क्या हो जाएगा बेटा, देखो हो जाएगा गार्फिकल, गार्फिकलन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर का। देखो गार्फिकल, गार्फिकल जो है उन्होंने बेटा मानवीय अभिमुखन का समर्थक थे, option number A. Next question यहां देखो ध्यान से, इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। मानविकी जो अभिमुखन में किस प्रकार के अध्याय पर अधिक बल दिया गया, तो आप सभी का आंसर आएगा। इसका आंसर बेटा सभी लोग कमेंट सेक्शन में देंगे। सभी का आंसर आएगा विषय परख के आधार पर सबसे ज्यादा ध्यान दिया गया था अध्याय पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह बोला गया है मानविकी अभिमुखन के प्रमुख उपागम कितने हैं। जो प्रमुख उपागम थे वो चार हैं बेटा, ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, <clears throat> यहां बोला गया है सामाजिक यथार्थों को समझने के लिए मानविक कह सकते हैं मानविकी अभिमुखन में निम्नलिखित में से कौन सा उपागम प्रमुख है।
तो आप कहेंगे प्रतीकात्मक अंतः प्रक्रियावाद। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानविकी अभिमुखन के अभिमुखन सॉरी अभिमुखन की एक पद्धति जिसे हम कहते हैं बॉर्स्टेनहेन का संबंध किस विद्वान से है? बॉर्स्टेनहेन का संबंध किससे था वो आपसे पूछा गया है। मैक्स वेबर से है। बहुत ही बढ़िया, जिसने भी ऑप्शन नंबर डी दिया है परम सत्य आंसर है। देखो यहां से हमसे पूछता है, देखो आ, देखो प्रादुर्भाव और इतिहास के बारे में, समाजवाद के बारे में पूछ लेता है, भारत में क्या क्या हुआ था इतिहास के बारे में। तो यहां से कुछ क्वेश्चन आपसे देखने को मिलते हैं, तो यहां से देख लेते हैं वो क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट क्या क्या होंगे। देखो यहां बोला गया है भारत में समाजशास्त्र का विकास और अध्याय कब प्रारंभ हुआ। बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है, पूछ लेता है कि भारत में औपचारिक एवं जो संस्थागत विषय है के रूप में जो समाजशास्त्र का विकास हुआ था वो कब हुआ था। ये क्वेश्चन बनता है, बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है, इसको देखो। आपको 1919 में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में समाजशास्त्र विषय सर्वप्रथम प्रारंभ किया गया। देखो भारत में समाजशास्त्र विषय, ठीक है, सर्वप्रथम प्रारंभ किया गया था, वो कब किया गया था और किसके द्वारा किया गया? मुंबई विश्वविद्यालय के द्वारा किया गया। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, भारत में समाजवाद को विकसित करने का श्रेय किसको है? देखो भारत में समाज शास्त्र को विकसित करने का जो श्रेय मिला है वो किसको मिला है बताओ? पेंट्रिक गिट्स को मिला है, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है ए परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, यहां बोला गया है भारत में समाजशास्त्र का पिता किसे कहा जाता है? भारत में समाजशास्त्र के पिता किसे कहा जाता है? सभी लोग बताएंगे, भारत में समाजशास्त्र के पिता किसे कहा जाता है बताइए। देखो डॉक्टर जी एस जो कह सकते हैं घुरिये को कहा जाता है भारत का समाजशास्त्र का पिता। बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है, इसको आप याद रख के रखिए, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात चलते हैं। देखो इस क्वेश्चन को देखेंगे, इंडियन सोशोलॉजिकल सोसाइटी की स्थापना किस समाजशास्त्री ने की थी? बिल्कुल सभी का आंसर आना चाहिए बेटा इसका। डॉक्टर सही, बहुत ही बढ़िया बेटा, डॉक्टर जी एस घुरिया ने की थी। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, यहां बोला गया है समाजशास्त्र के दिल्ली संप्रदाय को विकसित करने में सर्वाधिक योगदान किसका है? देखो समाजशास्त्र को दिल्ली संप्रदाय को विकसित करने में सबसे ज्यादा योगदान दिया था वो किसने दिया था?
तो सभी का आंसर आना आना चाहिए बेटा। हाँ, क्या आएगा बेटा इसका आंसर? सभी लोग बताएंगे छह क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? डॉक्टर एम ए श्रीनिवास ने, एम एन निवास ने। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजशास्त्र के लखनऊ संप्रदाय के जो प्रणेता कौन है आपसे पूछा गया है। लखनऊ संप्रदाय के जो प्रणेता है वो कौन है? तो सभी का आएगा बेटा doctor Radha Kamal Mukherjee. Option number जिसने दिया है डी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, निम्नलिखित में से किस किसने मूल्यों के समाजशास्त्र पर कार्य किया? सभी का आंसर आएगा बेटा, क्या रहने वाला है ध्यान से देखेंगे। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा? सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। आठवें क्वेश्चन का आंसर डॉक्टर, बिल्कुल ठीक बेटा, डॉक्टर किसने कहा? डॉक्टर राधा कमल मुखर्जी। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बी परम सत्य आंसर होगा, बिल्कुल ठीक बेटा। ये क्वेश्चन थे, अब इसके चार, पांच और छह को हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। बाकी इसमें टोटल काफी क्वेश्चन है, समझ रहे हैं ना मेरी बात को, काफी क्वेश्चन है बेटा इसमें, बहुत इंपॉर्टेंट ही हो रहा है, जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम में आने वाले हैं वही क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूं, बाकी कुछ नहीं करा रहा, ठीक है। इंपॉर्टेंट जो है वही करा रहा हूं, ध्यान से देख लो सभी लोग। चलो ठीक है, इसके चार वाले यूनिट को और करा देते हैं, चार चार यूनिट एक में कराएंगे, ठीक है। समाजशास्त्र के अन्य समाज जो सामाजिक विज्ञान से संबंध के बारे में देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखो बेटा क्या होगा, मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखो इसने कहा, किसने कहा कि समाजवाद एक स्वतंत्र विज्ञान है और ये अन्य सामाजिक विज्ञानों का आश्रित नहीं है, ये किसने कहा था? सभी लोग बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे और सभी लोग BA by paper hacker YouTube channel को सब्सक्राइब कर लेंगे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। अगस्त कॉम्टे ने कहा था, ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां देखोगा, देखो किसने कहा कि समाजशास्त्र अन्य सामाजिक विज्ञानों की ना तो गृह स्वामी है और ना ही उसकी दासी, बल्कि उसकी कह सकते हैं बहन मानी जाती है। यह किसका कथन है? देखो समाजशास्त्र अन्य सामाजिक विज्ञानों की ना तो गृह स्वामी है और ना ही उसकी दासी, बल्कि उसकी बहन मानी जाती है। यह कथन किसका है? बिल्कुल ठीक है बेटा, बेकर और बॉम्स का है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, निम्नलिखित में से कौन, देखो कौन सा विज्ञान सामाजिक शास्त्र के अति निकट है? देखो समाजशास्त्र के सबसे ज्यादा निकट है सोशोलॉजी के, वो कौन सी विज्ञान है? तो सभी का आएगा वो है सामाजिक, कौन सा होगा बेटा? सामाजिक मानव शास्त्र। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, किसने कहा, किसने कहा कि विस्तृत अर्थों में समाजशास्त्र और मानव शास्त्र बिल्कुल एक है? ये किसने कहा था?
कि विस्तृत जो अर्थ है उसमें देखा जाए तो समाजशास्त्र और अर्थशास्त्र, वो समाजशास्त्र और मानव शास्त्र बिल्कुल एक है, ये किसने कहा? तो आप कहोगे होवेल ने कहा था। ऑप्शन नंबर जिसने भी किया ए बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है किसने कहा कि समाजशास्त्र और मानव शास्त्र जुड़, जुड़वा बहने हैं, ये किसने कहा था? ये कहा था क्रो, क्रोवर ने कहा था। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, मनोविज्ञान की कौन सी शाखा समाजशास्त्र के सर्वाधिक निकट है? मनोविज्ञान की कौन सी ऐसी शाखा है जो सर्वाधिक निकट है समाजशास्त्र के? तो सभी का आंसर आएगा समाज मनोविज्ञान। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है क्या सी बिल्कुल राइट है। तो ये थे 2022 के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आ रहे हैं। सभी छात्रों से कहना चाहेंगे कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें और BA by Paper Hacker YouTube channel को भी सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो को वहां भी पाएंगे और फेसबुक पेज को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है Paper Hacker Facebook पेज को, तो वो भी कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी लिंक है। Thank you for watching this video. Next part 2 में हम कुछ वीडियो पार्ट 2 को देखेंगे, ये पार्ट 1 है। पार्ट 2 में समाज से लेकर कुछ क्वेश्चनों को देखेंगे, जो समाज से लेकर समुदाय से, समाज समुदाय और उसके बाद में, अ, समिति व्यवस्था से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे और सामूहिक समूह से आएंगे, उन क्वेश्चनों को हम देखेंगे। ठीक है, तो चार से लेकर सॉरी पांच से लेकर 8 तक जाएंगे हम लोग, तो ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करेंगे। Thank you for watching this video, bye bye.